नमस्कार, आज हम पढ़ेंगे चैप्टर वन मानव भूगोल प्रकृति एवं विषय क्षेत्र। पिछले वीडियो में हम एमसीक्यू पढ़ चुके हैं। आज हम शॉर्ट और वेरी शॉर्ट आंसर को देखेंगे। तो चलो शुरू करते हैं। अति लघु प्रश्न, वेरी शॉर्ट क्वेश्चन। हमारा पहला प्रश्न है, मानव भूगोल को परिभाषित कीजिए। तो इसका उत्तर है, मानव भूगोल में भौतिक पर्यावरण के साथ मानवीय गतिविधियों का अध्ययन किया जाता है। तो सबसे पहले आप भौतिक पर्यावरण को समझिए। भौतिक पर्यावरण का अर्थ है जलवायु, मिट्टी, प्राकृतिक वनस्पति, ये सब हमारे भौतिक पर्यावरण है। और मानवीय गतिविधियों का अर्थ है जैसे मानवीय क्रियाकलाप, मनुष्य के कार्य। तो मानव भूगोल में भौतिक पर्यावरण के साथ मानवीय क्रियाकलापों का, मानवीय गतिविधियों का अध्ययन किया जाता है। मानवीय गतिविधियों मानवीय गतिविधियां पर्यावरण से प्रभावित होती हैं, अर्थात मनुष्य के क्रियाकलाप पर्यावरण से प्रभावित होते हैं। इसीलिए मानव भूगोल के अंतर्गत सभी मानव पोषित तत्वों का अध्ययन किया जाता है। मानव पोषित तत्व हैं जैसे जो मनुष्य को सपोर्ट करने वाले पृथ्वी पे जो तत्व हैं, जिनसे मनुष्य जीवित रहता है, अपना जीविकोपार्जन करता है, तो सभी मानव पोषित तत्वों का अध्ययन किया जाता है। तो एक बार हम फिर से देखते हैं, मानव भूगोल में भौतिक पर्यावरण के साथ मानवीय गतिविधियों का अध्ययन किया जाता है। मानवीय गतिविधियां पर्यावरण से प्रभावित होती हैं, इसीलिए मानव भूगोल के अंतर्गत सभी मानव पोषित तत्वों का अध्ययन किया जाता है। तो अब हम अपना दूसरा प्रश्न देखते हैं। भौतिक भूगोल की किन्हीं दो शाखाओं के नाम बताओ। भौतिक भूगोल की दो शाखाएं हैं। पहला है भू आकृति विज्ञान, दूसरा है जलवायु विज्ञान। अब आगे बढ़ते हैं। तीसरा प्रश्न, भूगोल का भूविज्ञान से क्या संबंध है? इसका उत्तर है, दोनों ही विषयों में धरातली चट्टानें, उनका निर्माण एवं रूपांतरण, पृथ्वी की आंतरिक संरचना, भूमिगत जल की स्थिति आदि का अध्ययन किया जाता है। तो चाहे भूगोल हो या भूविज्ञान हो, दोनों ही विषयों में धरातली चट्टानों का, उनके निर्माण का, उनके रूपांतरण का, पृथ्वी की आंतरिक संरचना का और भूमिगत जल की स्थिति आदि का अध्ययन किया जाता है। अब हम आगे बढ़ते हैं। भूविज्ञान में भूगर्भ से संबंधित विषयों का विस्तार पूर्वक अध्ययन किया जाता है। तो आप समझ गए होंगे, भूविज्ञान में भूगर्भ से संबंधित विषयों का विस्तार पूर्वक अध्ययन किया जाता है, जबकि भूगोल में संक्षिप्त रूप में मानवोपयोगी दृष्टि से अध्ययन किया जाता है। भूगोल में जो मनुष्य के लिए लाभदायक जो भी होगा पृथ्वी पर मनुष्य को लाभ प्रदान करने के लिए, उनको ध्यान में रखते हुए अध्ययन किया जाता है। अब हम अगला प्रश्न देखते हैं, भूगोल का वनस्पति विज्ञान से संबंध बताइए। तो भूगोल वनस्पतियों का अध्ययन प्राकृतिक संसाधन के रूप में करता है। भूगोल में वनस्पतियों का अध्ययन प्राकृतिक संसाधन के रूप में किया जाता है और जबकि वनस्पति विज्ञान में उनकी वैज्ञानिक संरचनाओं का अध्ययन किया जाता है। तो भूगोल में क्या अध्ययन करते हैं हम? प्राकृतिक संसाधन के रूप में उनका अध्ययन करते हैं। वनस्पतियों का अध्ययन हम भूगोल में प्राकृतिक संसाधन के रूप में करते हैं, जबकि वनस्पति विज्ञान में वनस्पतियों की वैज्ञानिक संरचना का अध्ययन किया जाता है। अब हम आगे बढ़ते हैं, हम पांचवा प्रश्न देखते हैं, भौतिक पर्यावरण की तत्व। भौतिक पर्यावरण के कौन-कौन से तत्व हैं? भू आकृति है, जलवायु है, मिट्टी, प्राकृतिक वनस्पति, ये सभी भौतिक पर्यावरण के तत्व हैं। भौतिक पर्यावरण के कौन-कौन से तत्व हैं? भू आकृति, जलवायु, मिट्टी, प्राकृतिक वनस्पति, ये सभी भौतिक पर्यावरण के तत्व हैं। प्रश्न छः, मानवीय क्रियाएं किस प्रकार की रचना करती हैं? मानवीय क्रियाएं सांस्कृतिक भूदृश्य की रचना करती हैं। तो सांस्कृतिक भूदृश्य का मतलब क्या है? सांस्कृतिक भूदृश्य का मतलब है जिन रचनाओं को मनुष्य करता है, जैसे मनुष्य घर बनाता है, सड़क बनाता है, मनुष्य पुल बनाता है, तो जो मनुष्य की क्रियाएं हैं वो क्या कहलाती हैं? मानवीय क्रियाएं। और मानवीय क्रियाएं किस प्रकार की रचना करती हैं? सांस्कृतिक भूदृश्य की रचना करती हैं। अब हमारा प्रश्न सात, मानव के प्रकृतिकरण से क्या तात्पर्य है? मानव के प्रकृतिकरण से क्या तात्पर्य है? तो मानव के प्रकृतिकरण से तात्पर्य मानव को प्रकृति के अनुसार स्वयं को ढाल लेना है। जब मनुष्य प्रकृति के साथ अपने आप को एडजस्ट करता है, प्रकृति के साथ रहने की कोशिश करता है, अपने आप को प्रकृति के अनुसार ढाल लेता है। जिस तरह से हम जाड़ों में क्या करते हैं, गर्म कपड़ों को पहनते हैं और गर्मी में हम कॉटन के और हल्के वस्त्रों को धारण करते हैं, और बरसात में हम क्या करते हैं, वर्षा के समय में हम छाता लगाते हैं या दूसरे और प्रयास करते हैं कि हम ना भीगें। तो ये क्या हुआ? ये हुआ मानव का प्रकृतिकरण। हम अपने आप को प्रकृति के अनुसार ढालने का प्रयास करते हैं। अब हमारा आठवां प्रश्न है, प्रकृति का मानवीकरण किसे कहते हैं? <clears throat> मानव द्वारा प्रौद्योगिकी का प्रयोग करके प्रकृति के अनुसार अपने आप को ढाल लेना प्रकृति का मानवीकरण कहलाता है। मनुष्य अपनी टेक्नोलॉजी के द्वारा, अपने ज्ञान के द्वारा जब प्रकृति में परिवर्तन करता है, अपने अनुसार, अपने लाभ के लिए जब जो परिवर्तन करता है प्रकृति में अपने आराम के लिए, तो उसे कहते हैं प्रकृति का मानवीकरण। मनुष्य ने बड़े-बड़े उद्योग लगाए हैं, इतने बड़े-बड़े नदियों पर पुल बनाए हैं, इतने बड़े-बड़े काम किए हैं, इतनी खोजें, रिसर्चें सब हुई हैं। तो इससे क्या हुआ है? प्रकृति का मानवीकरण, प्रकृति को अपने अनुसार ढाल लेना। तो मानव द्वारा प्रौद्योगिकी का प्रयोग करके प्रकृति को अपने अनुसार ढाल लेना क्या कहलाता है? प्रकृति का मानवीकरण।
तो अभी तक हम लोग अति लघु प्रश्नों को पढ़ रहे थे, अब हम लघु प्रश्न देखेंगे। तो हमारा इसमें प्रश्न है पहला, भूगोल का अर्थशास्त्र से संबंध स्पष्ट कीजिए। मतलब भूगोल का अर्थशास्त्र से क्या संबंध है? अर्थशास्त्र के अंतर्गत मानव की आर्थिक क्रियाओं आर्थिक क्रियाओं एवं संसाधनों के विकास द्वारा मानव समाज का अध्ययन किया जाता है। जितने भी उद्योग हैं, उनका जो प्रोडक्शन है, उससे जो रिटर्न आता है, संसाधनों का कितना उपयोग होता है, इन सभी चीज़ों का अध्ययन अर्थशास्त्र के अंदर समाज का विकास उनसे कितना होता है, मानव का विकास कितना होता है, ये इसका अध्ययन इस रूप में किया जाता है। तो अर्थशास्त्र के अंतर्गत मानव की आर्थिक क्रियाओं एवं संसाधनों के विकास द्वारा मानव समाज का अध्ययन किया जाता है। और जबकि भूगोल में हम क्या करते हैं, पृथ्वी एवं मानव के अंतर संबंधों, जिसमें मानव की आर्थिक क्रियाएं व संसाधन शामिल हैं, का अध्ययन किया जाता है। भूगोल में कहाँ पर कौन सा संसाधन कितनी मात्रा में पाया जाता है, किस किस स्थान पर कौन से संसाधन पाए जाते हैं, भूगोल में हम इनका अध्ययन करते हैं। और जबकि अर्थशास्त्र में संसाधनों के द्वारा समाज का, मानव का क्या विकास हो रहा है, हम इसका अध्ययन करते हैं। तो भूगोल और अर्थशास्त्र इस प्रकार एक दूसरे से संबंधित हैं। अब हमारा अगला प्रश्न है, संभववाद एवं संभववाद एवं नियतिवाद के मध्य अंतर स्पष्ट कीजिए। तो संभववाद क्या है? संभववाद विचारधारा के अनुसार मनुष्य प्रकृति का दास नहीं होता है। मतलब मनुष्य हमेशा प्रकृति के अनुसार चलने के लिए मजबूर नहीं होता है। नियतिवाद में क्या होता है? नियतिवाद के अनुसार मानव का आचरण, कार्य, जीवन पर्यावरण से प्रभावित होता है। तो संभववाद में मनुष्य प्रकृति का दास नहीं होता है, हमेशा प्रकृति के अनुसार चलने के लिए मजबूर नहीं होता है। लेकिन नियतिवाद में क्या होता है कि वो प्रकृति का दास होता है, प्रकृति के अनुसार ही उसे चलना होता है।
दूसरा पॉइंट, इसमें प्रकृति की तुलना में मनुष्य को महत्वपूर्ण स्थान दिया जाता है। संभववाद में मनुष्य प्रकृति से ज़्यादा महत्वपूर्ण है और नियतिवाद में मानव एक निष्क्रिय कारक होता है जो पर्यावरणीय कारकों से प्रभावित होता है। मतलब नियतिवाद की जो विचारधारा है उसके अनुसार मानव पर्यावरण में कुछ बदलाव नहीं कर सकता है। अब हम अगला पॉइंट देखते हैं। इस विचारधारा के अनुसार, संभववाद की विचारधारा के अनुसार मनुष्य अपने पर्यावरण में परिवर्तन करने में समर्थ होता है तथा वह प्रकृति की अनेक संभावनाओं का लाभ उठाता है। मतलब मनुष्य प्रकृति में परिवर्तन करके अपने अनुसार उसको ढाल लेता है और जिस तरह से चाहता है रहता है। जबकि नियतिवाद की विचारधारा के अनुसार मनुष्य का प्रत्येक क्रियाकलाप प्रकृति की शक्ति से नियंत्रित होता है। प्रकृति के अनुसार ही उसे अपना काम करना पड़ता है। तो आप समझ गए होंगे, संभववाद में एक आशा है कि हम प्रकृति में परिवर्तन करके अपने अनुसार उसको करके हम रह सकते हैं, जबकि नियतिवाद कहता है कि हमें प्रकृति अनुसार ही, प्रकृति के अनुसार ही रहना है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में हम कल मिलेंगे और आपको अगर कोई प्रश्न हो तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइए, हम उसका उत्तर ज़रूर देंगे। धन्यवाद।